एक बार एक गाँव का किसान बहुत ही सीधा साधा अपने काम में लगा रहता था। गाँव के सभी लोग कहते, अरे भाई, तुम इतना काम क्यों करते हो? और उस किसान का बेटा उतना ही शैतान, झगड़ालू और खेलने वाला था। वह दिन रात खेत पे काम करता, बच्चे के लिए कमाई करता और घर पे अच्छे खासे पैसे कमा के ले जाता। उसकी खेती में अच्छा खासा उसको पैसा मिल जाता था और वह अपना परिवार बहुत अच्छे से चलाता था। उधर उसका बेटा इतना शैतान, वह पूरा दिन हंसता, खेलता, खाता और खिलौने बर्बाद करता। उसके लड्डू फेवरेट थे, वह लड्डू इतने मन से खाता था कि उसके आँखें चक्कर खाने लगती थी। उसका फ्रेंड कालिया उसके साथ रहता था, पूरे दिन शरारत करता था, अपनी माँ को परेशान भी करता था। एक दिन उसने सारे खिलौने घर के तोड़ दिए, कोई भी खिलौना नहीं रखा। उसके पिताजी जब वापस आते हैं तो सोचते हैं ये क्या हुआ है। तब कालू जुगाड़ लगा के उससे खिलौने बना देता है और सब जंगल में जाके फिर से मस्ती करते हैं। इतना खेलते हैं, इतना खेलते हैं, गाँव के लोग सारे परेशान हो जाते हैं कि ये बच्चा आखिरकार है कैसा। उसके पिता पूरा दिन खेत में काम करते हैं और ये बच्चा सारा दिन शैतानी करता है, कहीं लड्डू खाता है, कहीं खिलौने तोड़ता है, कहीं कुछ करता है। ये तो बहुत ही शैतान बच्चा है। बड़ा ही विचित्र बच्चा था, उसको हंसने की बड़ी आदत। कालिया उसे एक बार परेशान होके उसको एक जगह पे बिठा देता है और कहता है, अब तुम दोबारा यहाँ से नहीं उठना मोटू लाल। अब वहाँ पे उसे बजाने का एक तबला मिल जाता है। अब वो उसको बजा बजा के बजा बजा के पूरा घर सिर पे उठा लेता है। अचार के डिब्बे, खिलौने, खिड़की और खेलने का सामान, झूमर सारे एक बॉल से तोड़ तोड़ के गिरा देता है। कालिया आता है, कहता है, तुमने तो आज पूरा घर इधर से उधर करके रखा था, तुमने ऐसा क्यों किया? पिताजी इतनी मेहनत करके तुम्हारे लिए सारा सामान जोड़ कर लाते हैं और तुम इतनी शैतानी करते हो। फिर उसके पिता घर वापस जाते हैं। बच्चों, आए कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।